एलो फ्रूट को जैसे ही मैंने पीकर देखा ना तो टेस्ट में तो ये अमेजिंग था ही और शानदार वाली गवावा की खुशबू आ रही थी। तो जैसे ही मैं किचन में आई ना तो सोचा कि इसकी dalgona candy बनाकर देखते हैं। और मैंने कल एलो फ्रूट गवावा फ्लेवर का रिव्यू भी किया था, वो वीडियो आपने देखा क्या? और 50 आइटम्स के dalgona challenge में ये सेकंड वीडियो है। इससे पहले HERSHEY chocolate syrup, strawberry syrup, colourful mouth freshener और शुगर से मैंने dalgona candy बना ली और रिजल्ट बहुत ही अमेजिंग था। मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए हुए हैं, उन वीडियो को भी आप ज़रूर देखना। ये गवावा फ्लेवर के जूस को डालकर मैंने अच्छे से बॉईल कर लिया। जब तक बबल्स नहीं आ जाए ना तब तक इसे चलाते रहेंगे। और इसे जैसे ही मैंने गर्म करा ना, इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही थी। साथ ही इसमें थोड़ी सी शुगर डाल दी और अच्छे से लो फ्लेम पर वापस से मेल्ट कर लिया, जब तक ये मेल्ट नहीं हो गई हो। जब ये अच्छे से मेल्ट हो गई ना, इसमें थोड़ा सा बेकिंग सोडा डाल दिया और वापस से स्टिक से इसे मिक्स कर लिया। जब भी मैं dalgona candy बनाती हूँ ना, स्टिक का यूज़ करती हूँ ताकि ये चिपके नहीं। अब इस स्टेज पर हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसे बटर पेपर पर डाल देंगे। मैंने यहाँ पे इसे स्टार की डिज़ाइन दी है। स्टार की डिज़ाइन तो कट हो गई, लेकिन थोड़ा सा इसमें जेली वाली टॉफ़ी का इफेक्ट आ रहा था। कई बार मैं सोचती हूँ इसकी टॉफ़ी बना देना तो भी अच्छी लगेगी। और नीचे कमेंट में मुझे ज़रूर बताना 50 आइटम dalgona challenge में और कौन-कौन से आइटम से dalgona candy बनाएं। And please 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 subscribe my channel and bye.